नवश्कार माने निया प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी ये वीडियो में हमारे वतन वापसी के लिए बना रहा हूं ये वीडियो में चबाहर से बना रहा हूं जो इरान के सिस्ताने बलुचिस्तान में यहां पे हम लोग सर पिछले 400 दिन से हम लोग जेल में थे हम लो हम लोग को रिहा कर दिया गया 9 मार्च 2021 हम लोग यहां पर निर्दोष पाने के बाद भी ठीक है सर अम लोग करप नहीं थे ना हम लोग कोई गलत काम किये यहां पर भी हमने अपने हिंदुस्तान का नाम बरकरार रखा है साथ ही विदेशों में रोजगार देने के नाम पर ठ साल मंदार मिलंत वरलीकर उम्र 26 साल यह दोनों महरास्ट्र से हैं उत्राखंड के नवीन सेंग उम्र 26 साल बिहार के प्रणव कुमार उम्र 22 साल और तमिलनाट के थमिच सेलवन रेंगा सामी उम्र 30 साल मैं मधन सिंग बोल रहा हूँ और मेरा लड़का नवीन सिंग इरान में डेड़ साल से फचा है और मैं मोधी जी से प्रातना कटता हूँ कि मेरे लड़के को जल्दी से जल्दी बाहर निकाला जाए और मैंने विदेश मंतरा लग और प्यम हाउस और सब दिखाओ लेटर ड और उनके मलग कोई हाल चाल लेने वाला कोई नहीं मैं मोधी जी से प्रातना करता हूँ कि मेरे लड़के को जल्दी से जल्दी मलग भारत में भेजा जाए एक वीडियो संदेश में नाविकों ने कहा कि उन्हें 21 फरवरी 2020 को कथित तौर पर ड्रक्स की तसकरी के आरोप मे इरानी अधिकारियों ने होर्मूज डल डमरू मद्य से गरफतार किया था वहीं एक नएव वीडियो संदेश में कहा हम धोखा धड़ी के मामले में लगभग 400 दिनों से जेल में थे नौ मार्च को रहा होने के बावजूद इरानी अधिकारियों ने हमारे पासपोर्ट और दस्तावेज नहीं दिये हैं हम कठिनाईयों का सामना कर रहे हैं आएए देखते हैं एक्सक्लूसिफ वीडियो नमस्कार मेरा नाम अनिकेच शाम यनपूरे हैं मेरे उमर 28 साल है और महराश्य रस्ता हूं नमस्कार मेरा नाम मंदर मिलिंद वरली करें मैं 26 साल हूं और महराश्य नमस्कार मेरा नाम नवीन सिंगर मैं 27 साल को मैं उत्राकंड से हूं नमस्कार मेरा नाम प्रणाव कुमार है मैं 22 साल का हूं मैं बिहार से हूं यह वीडियो में हमारे वतन वापसी के लिए बना रहा हूँ यह वीडियो में चबाहर से बना रहा हूँ जो इरान के सिस्ताने बलुचिस्तान में है हाँ यह वही चाह बाहर है जहाँ पर अपने हिंदुस्तान ने 200 मिलियन डॉलर का एक्पोर्ट प्रोजेक्ट लिया गया है यहाँ पर हम लोग सर पिछले 400 दिन से हम लोग जेल में थे हम लोगों को एक जूटी केस में पसाया गया था सर हमारे एजेंट्स और शिपोर्णर की वज़े से हम लोग इसकी इसमें पसे गये थे हम लोग लगबख 400 दिन निर्दोश होके जेल में कैथ थे और हम लोग को रिहा कर दिया गया 9 मार्च 2021 में हम लोग यहाँ पर निर्दोश पाने के बाद भी ठीक है सर हम लोग करप नहीं थ थे ना हम लोग कोई गलत काम किये ते हैं यहाँ पे भी हमने अपने हिंदुस्तान का नाम बरक HARRIS कर हम लोग के हालत एक जानवर की तरह हूई है जहां हम गली के ठोकर खा रहा है था हमारे हाथ में पैसा है ना हमारे पास, कुछ भी नहीं है सर। कि कम्विनिकेशन के लिए हम लोग किदर-kदर से लोगों से मदद मांगते हैं तब जाके किदर मदद मिलती हैं सर। यहां पर हम लोग के पास पास्पोर्ट है जइसले ना कोई डॉक्यमेंट्स है जर्मके जान advis Spehas ने कोई दोक्यमेंट्स कोई प change भी नहीं थे ना कोई documents है जहां जाके हम लोग कुछ land job करें सर कुछ जमीन पर काम करें थोड़ा बहुत पैसा कामा सके हम लोगों के लिए लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं ना क्योंकि हम लोग के पास documents ही नहीं है वहां पे सर मैं एक्वार वादव आपको जाओंगा कि यह जो इंडियन ऐजन्ट से यह विज़ा गया है तो आपसे विंती है कि इंडियन एजंटों के साथ उनके उपर आप कोई सबसे कारवाई कर लो सब्सक्राइब को यहां फसे ने क्योंकि हम लोग की हालत यहां पर बहुत बहुत खराब है मैं आपको हाथ जोड़ के विनंती करता हूं कि हम लोग की वतन वापसी कर दो प्लीज सब्सक्राइब को यहां पर हम लोग की हालत बहुत जादा खराब है दिन बद दिन खराब होते जारी है मैं आपसे यही विंती करूंगा शर कि आप इरान गवर्मेंट से संपक्क करके या अपनी एंडियन एंबेसी जो तेहरान में ह उनको बोल के हमारी वतन वापसी करवा दो से, प्लीज से हम सब आपको हाज जोड के विंती करते शर कि हमारी वतन वापसी कर दो हम लोग के हालत यहां पे बहुत खराब है शर जैहिन धन्यवाद सब उन्होंने पिये मोदी को लिखे लेटर में लिखा है कि हम यहां बहुत खराब हालत में हैं इन एजेंटों ने हमें धोका दिया हम भारत सरकार से उनके खलाफ कारवाई करने का अनुरोध करते हैं ताकि किसी को वो ना भुगतना पड़े जो हम यहां जेल रहे हैं